Om shanti. आज 17 नवंबर 2021 हम सुनेंगे प्रातः साकार हिंदी मुरली आज का महावाक्य। इस महावाक्य में बाबा समझाते हैं, मीठे बच्चे, तुम्हें साइलेंस में रहकर एक बाप को याद करना है। इसमें घंटे आदि बजाने की दरकार नहीं है। जो हमें भक्ति में वो रॉन्ग प्रोसेस से चलते आए, बाबा हमें राइट प्रोसेस से चलाने के लिए बाबा बहुत सुंदर आज महावाक्य चलाया है। आज का प्रश्न है, किस बात में बाप समान बनो तो सब काम सिद्ध हो जाएंगे? उत्तर, जैसे बाप प्यार का सागर है वैसे बहुत बहुत प्यारे बनो। क्रोध से काम बिगाड़ता है, बनता नहीं। इसलिए आंख दिखाना, जोर से बोलना, गर्म होना इसकी दरकार नहीं है। शांत रहना बहुत बहुत अच्छा है। प्यार से बहुत काम सिद्ध हो सकता है। ये जीवन जीने का कला का बात बाबा समझाते हैं। तो जो ये भी हमारा ये रंग बिलीफ संसार में चलते आया, तो काम को अच्छा बनाने के लिए ये चाहिए, लेकिन बाबा कहते नहीं। तो क्रोध करने से काम बिगाड़ता है, बनता नहीं। तो इसीलिए बाप समान हमें तो मास्टर प्यार का सागर बनना चाहिए। आज का गीत है, तुम ही हो माता पिता तुम ही हो, तुम ही हो बंधु सखा तुम ही हो। Om shanti. ये महिमा है एक की, परंतु भक्ति मार्ग में सिर्फ एक की महिमा गाने से भक्तों को शो नहीं होता, इसलिए भक्ति में बहुतों की महिमा गाते आए हैं। ढाई हजार साल में त्रिसठ जन्म लेकर बहुतों को संतुष्ट करने के लिए तो बहुतों को महिमा किया। वहाँ आवाज भी बहुत होता है, घंटा, घड़ियाल, गीत, भोजन, रोना पीटना, कितना भक्ति मार्ग में चलता आया है। ये भक्ति का विस्तार है। किस्म किस्म के आवाज, मंत्र, जंत्र, स्तुति आदि होती रहती है। तो और ज्ञान मार्ग में देखो, बिल्कुल ही साइलेंस ही साइलेंस है, कोई आवाज़ का कोई बात नहीं, पूरा एगेनेस्ट है। सिर्फ इशारा दिया जाता है ज्ञान मार्ग में, आवाज़ कुछ नहीं है। भक्ति में कितना धूमधाम है। सबसे जस्ती घंटा बजते हैं शिव का मंदिर में, जहाँ जहाँ तहाँ देखो घंटे ही घंटे हैं शिव का मंदिर में, शुरू से लेकर तो मंदिर का दरवाजा तक बहुत घंटा लगा दिया हुआ है। तो किसको बाबा पूछते हैं, किसको नींद से जगाने के लिए कोई घंटा आदि नहीं बजाने जाते हैं? बाबा कहते हैं किसको नींद से जगाने के लिए तो ये दूसरा प्रोसेस चाहिए। तो ये घंटा बजाने से तो क्या तो भगवान अंदर में तो सो गया है, क्या उनका बच्चा कुंभकर्ण का नींद में सोया हुआ है, तो क्या घंटा बजाने से नींद से जग जाएंगे? Shiv Baba ने आकर मनुष्य को कुंभकर्ण की अज्ञान नींद से जगाया है, परंतु घंटे नहीं बजाते हैं। बाबा कहते आवाज मत करो, साइलेंस में रहो, साइलेंस इज पावर। तो बिल्कुल शांति से दो अक्षर में ही समझाते हैं बाबा। बुद्धिमान जो होते हैं वो दो अक्षर में ही समझ जाते हैं, ज़्यादा तिक तिक नहीं करना पड़ता। बाबा कहते हैं बच्चे मुझे याद करो, तुमने ही मुझे बुलाया है, हे पतित पावन आओ, अब मैं आया हूँ तुमको तो राह बताने के लिए। क्या अब तक तुमको पतित बनकर इस दुनिया में ही रहना है? क्या पसंद है पुराना दुनिया? नहीं है ना, तो कोई तो नहीं चाहेंगे। तुम तो पावन दुनिया में रहने चाहते हो ना। पावन दुनिया स्वर्ग को कहा जाता, कहती ही है पतित पावन, तो समझना चाहिए कि पतित पावन क्या आकर करेगा, जरूर नरक से स्वर्ग में ले जाएगा। बिना समझे ऐसे ही बुलाते रहते हैं, तालियां बजाते रहते हैं, परंतु यो नहीं जानते कि बाप आएगा तो क्या आकर करेगा। ये हमारा मन में तो जैसे जैसे प्रश्न देना है ऐसे ऐसे उत्तर भी हमें ढूंढ के निकालना चाहिए। वास्तव में यह यूनिवर्सिटी भी है मनुष्य से देवता बनने की। तब गाते हैं मनुष्य से मनुष्य को देवता किए करत ना लगी वार। इसमें शास्त्र आदि कुछ भी पढ़ना नहीं है। मनुष्य से देवता बनने के लिए बाबा कहते सिंपल बात है। भक्ति मार्ग में बहुत शास्त्र आदि पढ़ते हैं, ढेर लेक्चर आदि होते हैं, मास मास मंडप बनाकर बैठ आवाज करते रहते। यहाँ कितना शांति में बाप बेट बच्चों को भी समझाते हैं, बच्चे भी समझदार बच्चे भी समझ जाते हैं। देखो तुमको बाबा आकर पावन बनाए तो पावन दुनिया का मालिक बनाते हैं। पढ़ाई भी कितना सहज है ना। तुम पहले पहले पावन थे, गोल्डन एज में थे, फिर चौरासी जन्म लेते लेते आयरन एज में तमो प्रधान बन गए हो। अब तुमको सतोप्रधान बनना है, इसलिए मुझे याद करो बच्चे। सो भी अजोपा, बाबा कहते हैं अजोपा याद, याद करना, अजोपा जप नहीं। जैसे कन्या की जब शादी होता है तो क्या कन्या तो उनका पति को जप करती है क्या? याद में खो जाती है। तुम भी सब पत्नियां हो ना। बाबा समझाते हैं शिव अगर तो साजन है, तुम सब सजनिया हो, तो यो Shiv Baba तो पतियों का पति है। तो तुम्हारी सगाई हुई है एक परमात्मा के साथ। सगाई जब हो गई तो बस याद बुद्धि में बैठ बैठ गई ना, वो हमारा साजन है, हम उनका सजनी है, तो खातिरी हो गई कि हमने सगाई कर ली। बाबा समझाते हैं, बाबा ने हमको गोद का बच्चा बना दिया, हमको स्वीकार कर लिया, हम जैसे है जो है, तो बाबा कहे तो तुम मेरे हो। तो हम हो गई बाबा का, हमारा सगाई हो गई, तो फिर एक दो को याद करते रहते हैं। संसार में भी देखो, संसार में भी कुमार कुमारियों का परिचय हो जाता है, किसको कहना नहीं पड़ता, तुम उनको बैठ करके याद करो। तो यहाँ भी बाबा कहते हैं, तो जब परिचय हो गया, जब हमें जान ही लिया, तो बाबा को याद करे और करे ही क्या। तुमको भी बाप कहते हैं निश्चय बुद्धि हो गए कि हम एक बाप के बच्चे आपस में भाई भाई हैं, तो भाइयों को वर्षा मिलता है एक बाप से, इसलिए बाप को पुकारते हैं। भल मनुष्य तन में आकर भाई भाई बन जाते हैं, परंतु पुकारती आत्मा है ना। इतना दिन तो हम पुकारते ही आया, भाई भाई पुकारते हैं, हे पतित पावन आओ। देखो बाबा हमारा इनार तो शक्ति को बढ़ाने के लिए तो बाबा कितना हमें तो पावरफुल बात समझाते हैं। बाबा कहते मुझे याद करो तो तम प्रधान से तुम सत प्रधान बन जाएंगे। तो पावन को सत प्रधान, पतित को तम प्रधान कहा जाता। तो यो बातें बाबा संगम पर ही समझाते हैं। यो है गीता पाठशाला। इस पाठशाला में बाप आकर राजयोग सिखलाते हैं। क्यों? नर से नारायण बनाने के लिए। तो वह टीचर तो सामने बैठ पढ़ाते हैं, दिखाई दिखाई पड़ता है, लेकिन ये पढ़ाई तुम करते हो, लेकिन तो टीचर तो गुप्त है, उसको ये चर्म चक्षु द्वारा तो, तो देख नहीं सकते हो। तो इस टीचर को भी बुद्धि योग से समझना पड़ता है, समझना पड़ता है। ब्रह्मा का तन में Shiv Baba को हमें याद करना भले डिफिकल्ट है, लेकिन इम्पॉसिबल नहीं है। तो वो निराकार पतित पावन बाप हैं, वही स्मृति दिलाते हैं। कल्प पहले भी मैंने तुमको राजयोग सिखाया था, बाबा ने स्मृति दिलाया। तब कहा जाता है मन मना भव, पवित्र बनो, तो यह लक्ष्मी नारायण बन जाएंगे। सिंपल बाबा टेक्निक बता दिया। जैसे लक्ष्मी नारायण का आत्मा हाईएस्ट डिग्री लिया है, तुम्हें भी लेने का हक है। इसमें घंटा घड़ियाल आदि बजाने की दरकार नहीं, पूरा कैंसिल बाबा ने करा दिया। जब हमें ज्ञान मिला तो भक्ति से हमें वैराग्य करना है। बाप खुद आकर जगाते हैं अज्ञान निद्रा से। मन मना बाबा का अर्थ है साइलेंस, साइलेंस में टिकना, साइलेंस को समझना। बाबा साइलेंस में रहते हैं।
तो अपने को आत्मा निश्चय करो बस। अब हमको अपने घर जाना है। बाबा को ही सब कहते हैं हमको दुख से चुरा करके मुक्त करो बाबा। सन्यासी लोग सिर्फ ब्रह्म को याद करते हैं। अब ब्रह्म तत्व तो है घर, तो घर में रहने वालों को तो, तो याद करना चाहिए। तो घर में रहने वाला तो Shiv Baba है, तो वो घर को याद करेंगे तो वह तो यहाँ बाप को याद करना, तो डिफरेंस तो इतना ही है, रात दिन का फर्क है। सिर्फ घर को याद करेंगे तो जैसे सन्यासी हो जाएंगे। तो बाबा कहते हैं सन्यासी का तो निवृत्ति मार्ग है, तुम्हारा तो ये गृहस्थी प्रवृत्ति मार्ग है। तो ब्रह्म तो भगवान है नहीं, ये तो तुम्हारा जो रॉन्ग बिलीफ है इसको तुम्हें दूर करना है। बाप बैठ समझाते हैं मुझे याद करो तो तुम निर्वाण धाम में चले जाएंगे, फिर वहां से आएंगे स्वर्ग में। तो यहाँ से मैं तुम बच्चों को साथ ले जाऊंगा। क्लियरिटी बाबा तो क्लियरिटी से समझाते हैं। तुमको मालूम है ना टिड्डियों का झुंड कितना बड़ा होता है। तो टिड्डियाँ माना बंगाली में इनको पंगोपाल कहते हैं। ये भी बहुत बड़ा झुंड रहता है, सबकी यूनिटी होती है। यूनिटी होता है तो पहले आगे वाला बैठा तो सब बैठ जाएंगे, उनका भी एक हेड होगा। तो मधुमक्खियों भी ऐसी होती हैं, रानी ने घर छोड़ा तो सब भागेंगे उनको पिछाड़ी। तो वो जैसे उनको साजन हुआ ना, टिड्डियों का भी प्रधान उनका साजन हुआ और मधुमक्खियों का रानी उनका साजन हुआ। तो उनमें फिर सजनी ही राज्य, सजनी ही राज्य करती हैं हम जिन्स पर। तो शास्त्र में भी हैं आत्माएं सब मच्छर सदृश भागती हैं। तो ये दृश्य को हमें विजुलाइज करना है। तो आए तो हम, आए तो हम अकेला परमधाम छोड़ के, लेकिन जब हम जाएंगे तो Shiv Baba का साथ कितना झुंड होगा हमारा आत्मा का। तो आत्मा क्या है, आत्मा को देखने में कैसा है, बाबा ने बहुत सारी तुलना से हमें आज समझाने वाला है। बाबा समझाएंगे, हमें भी गुड फीलिंग करेंगे। अनगिनत आत्माएं हैं, तो वो मक्षिया हर सीजन में अपनी रानी के पीछे भागती है। देखो बाबा ने कितना सिंपल उदाहरण से हमें समझाते हैं। तुमको तो एक बार भागना है, ये कलयुग का अंत, सतयुग का शुरू का ये जो अंतिम समय है। तो अब वो आत्माओं को जाना है मूल वतन, तुम्हारा आवाज कुछ भी नहीं। इसलिए बाबा मिसाल देते हैं, सरसे के दादा मिसाल पीसते हैं। बाबा कहते हैं। तो अंतिम समय में हमारा काल भी बाबा ने समझाया, आज भी बाबा समझाते हैं। तो अंतिम समय में सरसे का दाना जैसे पीसते हैं तो इससे तेल निकालते हैं, तो इसी प्रकार आत्मा को तो पानिष्ट किया जाएगा। बाबा भी बिंदी सरसे के दाने मिसल है, सरसे के दाने मिसल बाबा भी हैं, लेकिन बाबा तो एक बार प्योर है और हम तो पाप करते आए हैं। पाप को अगर हम मिटाया नहीं तो अंतिम समय तो हमें धर्मराज का सजा खाना पड़ेगा। फिर बाबा समझाते हैं खसखस का दाना भी बहुत छोटा होता है ना, तो, तो बंगाली में खसखस माना तो पुस्तो कहते हैं, जिसको पुस्तो दाना कहते हैं। परमात्मा भी बिंदी है खसखस जैसा, तो उनको देखा भी नहीं जाता है दिव्य दृष्टि बिना। तुमको बाबा समझाते हैं बिल्कुल छोटा स्टार मिसल तुम हो, तो रियलाइज करो, अपने को अनुभव करो। गीता में दिखाया ना, अखंड ज्योति का साक्षात्कार हुआ अर्जुन को, तो यहाँ भी जब अखंड ज्योति का साक्षात्कार हो तब समझेंगे साक्षात्कार हुआ। तो बाबा समझाते ये तो भक्ति का संस्कार के लेकर आए हो, तो इसका अर्थ भी तुम्हें समझना चाहिए। अगर बिंदी का हुआ तो समझेंगे यह परमात्मा तो ही है, जैसे विवेकानंद को हुआ था। तो गीता में तो लिखा हुआ है ना, अर्जुन को बहुत तेजमय साक्षात्कार हुआ। भक्ति की बातें बुद्धि में बैठी हुई हैं। तो भक्ति मार्ग और ज्ञान मार्ग में रात दिन का फर्क है ना, तुम जानते हो। हम त्रिसठी जन्म शरीर द्वारा कितना डांस करते आए, त्रिसठी जन्म कितना भक्ति मार्ग का हंगामा देखते हैं। उसमें भी पहले जब सतप्रधान भक्ति थी तो एक Shiv Baba की भक्ति करते थे, फिर यह गंगा स्नान आदि बाद में शुरू होता है। तो व्यभिचारी भक्ति तो, तो शुरू से नहीं हुआ, व्यभिचारी भक्ति तो बाद में शुरू हुआ। गंगा को, मिट्टी को, हवा को देवी देवता मान करके उनका भी पीछे हम पड़ते आए हैं। पहले अव्यभिचारी भक्ति होती, फिर वृद्धि को पाते हैं। यह तो एकदम साइलेंस लगी पड़ी है। बाबा कहते हैं बिल्कुल साइलेंस को हमें अनुभव करना है। बगैर कोरी तुम विश्व के मालिक बनते हो। मम्मा देखो बिना कोरी आई है ना यज्ञ में और विश्व महारानी बन गई। काल भी बाबा ने समझाया तो मम्मा का बारे में तो यह साधारण था, मम्मा भी साधारण था और ब्रह्मा भी, ब्रह्मा भी तो महाराज होते हुए भी, ब्रह्मा बहुत व्यापारी होते हुए भी साधारण बन गए थे। तो एकदम गरीब घर के, घर के बिना कोरी खर्चा, बिना कोरी खर्चा देखो क्या बनते हैं। ये मम्मा ने प्रूफ किया, बाबा ने भी, ब्रह्मा बाबा भी प्रूफ किया। मम्मा फिर सर्विस बहुत करती थी, सर्विस करती थी तो मनसा से और तन से मम्मा ने तो धन से तो कोई सेवा नहीं कर पाई। तो जाकर औरों को समझाती थी कि बाबा कहते हैं मुझे याद करो तो तुम्हारे विकर्म विनाश होंगे और तुम सतोप्रधान बन जाएंगे। इसमें खर्चे की तो कोई बात ही नहीं। अगर कोई थोड़ा खर्चा भी करते तो अपने के लिए। बाबा कहते ये बहुत सुंदर बात कहते, ये एजुकेशन तो, तो बिल्कुल ही तो निःशुल्क है। अगर कोई यज्ञों में कुछ सहयोग करते हैं तो अपने के लिए करते हैं। जैसे खेती में दो मुट्ठी अन्न की डालने से कितना ढेर अन्न निकालता है। तो खेती में जब बीज हम देते हैं तो थोड़ा सा बीज देते हैं, जब हम तो फल उगते हैं तो कितना फल हमको मिलता है, कितना फसल हमको मिलता है, यहाँ भी ऐसा ही है। तो खेती बड़ी हो जाती तो यह भी एकड़ जन्म के लिए तुम्हारी कितनी आमदनी होती है। तो बाबा समझाते इसका उदाहरण को समझ लो। मनुष्य से देवता बनना कितना सहज है ना, एक सेकंड की बात है। तो बैठे भी कैसे साधारण, अगर कोई बैठ नहीं सकता तो बाबा कहते हैं सो करके, सो करके भी मुरली सुनो, लेट जाओ, सो जाओ। तो यह है धारणा करने की बात है। तो सभी तो ये बात को धारणा नहीं कर पाएंगे। अंदर में बाबा और चक्र को याद करते रहो, बाबा को याद करो, चक्र को याद करो। याद करते करते ही शरीर छोड़ना है। बाकी मुंह में गंगा जल डालने की कोई बात नहीं है। गुरु गोसाई तो बहुत डर देते हैं कि तुम यह तो नियम तोड़ेंगे, भक्ति नहीं करेंगे तो यह होगा, तुम्हारा एक्सीडेंट होगा, ये होगा, वो होगा। समझो कोई की टांग टूट पड़ती है व नुकसान हुआ तो कहेंगे तुमने भक्ति छोड़ी है तो अब यह नतीजा निकला, तो डर जाते हैं। यहाँ तो कुछ भी करना नहीं। बाबा कहते हैं ये डर माना ये तो घटना घटी, ये तुम्हारा कर्म भोग है। बाबा की याद दिलानी है, हर एक आत्मा को चक्रों का राज समझाना है। अभी कलयुग के बाद सतयुग आना है, विनाश होना है जरूर, इसीलिए यह महाभारी लड़ाई खरी है, लड़ाई होगा, इसलिए बम्स बनाते रहते हैं। भगवान आकर राजयोग सिखाए, नर से नारायण बनाते हैं। यह राजयोग है, प्रजायोग नहीं। तो शुभ बोलना चाहिए, बच्चों को बहुत मीठा बोलना है। बाबा मीठा है ना, बाबा मीठा और बच्चों मीठा ना बने तो कैसे हो सकता। क्रोध आदि सब दान में बाबा लेते हैं, काकपन हमारा दान में ले लेते हैं। बाबा कहते मैं प्यार का सागर हो, तुम भी बनो ना। तो बड़ा प्यार से समझाते हैं बाबा, और हमें भी प्यार से सबको समझाना चाहिए, नहीं तो बच्चे बहुत हंगामा करते, क्योंकि माया माथा खराब कर देती। इसलिए ख्याल आता है कभी भी किसको कुछ कहे कहे नहीं, प्यार से समझाए। संसार में तो छोटा मोटा तो ये तो बात होता ही रहता है, बर्तन से बर्तन तो ठोकता रहता ही है। तो इसीलिए कोई बात ऊपर नीचे हो जाए तो प्यार से समझाओ। आंख दिखाना, गर्म होना, जोर से बोलना तो इसकी दरकार नहीं, इसमें काम बिगाड़ता है बच्चे। शांत रहना बहुत अच्छा है। तो विकारों विकारों का दान देकर फिर लेते हैं तो अपना पद गवाते हो। बाबा का बन गया और गोया पांच विकार का दान दिया, बाबा का बन गया माना सब कुछ। तो जो भी तुम्हारा कमियां है वो दे दिया तुम्हें। कहते हैं ना दान दे दे तो छोटे ग्रहण, तो फिर भी बाप पांडा है ना, पांडे ब्राह्मण होते हैं। तो Shiv Baba भी रूहानी पंडा है, तुम भी पंडे हो।
बाबा ब्रह्मा के तन में आते हैं तो यो भी ब्राह्मण हुआ ना। बाबा इसमें बेटा है, उनकी महिमा गाता है, गाते हैं तुम मात पिता हम बालक तेरे, तुम्हारी कृपा से सुख धन रे। और किसको यो महिमा नहीं। जब ये प्रैक्टिकल शिव बाबा ब्रह्मा तन में आते हैं तो ये परिस्थिति बन जाता है। तो उनका कर्तव्य भी ऐसा है। यह पाठशाला है, बाबा पढ़ाते हैं, यह बच्चों को याद रहना चाहिए, प्यार से बाबा को याद करना चाहिए। एम ऑब्जेक्ट ही है विश्व की बादशाही पाना। तो ऐसे पढ़ाने वालों को पूरी तरह याद करना चाहिए। स्कूल में, स्कूल से स्टूडेंट अच्छा पास होते हैं तो साल साल टीचर को सौगात भेजते रहते हैं। यह त्योहार आदि सब इस समय का है, परंतु इनके महत्व को कोई जानता नहीं। बाबा समझाते क्या महत्व है। बाबा है नॉलेजफुल, वो आते हैं रचना के आदि मध्य और अंत की नॉलेज देने। ठिक्कर भीतर में कैसे आएंगे? एक डॉक्टर ने सिद्ध किया था ये हर चीज में आत्मा है, परमात्मा नहीं कहा। तो फिर ये कह देते हैं सर्वव्यापी। तो उन्होंने कहा सब में आत्मा, तो सन्यासियों ने कहा तो सब में परमात्मा। तो जितना मोह इतना बात, तो कोई क्या कहा कोई क्या कहा, कितना रात दिन का फर्क है। तो वो तो बेहद का बाप है, सबसे बुद्धियोग तुराए अपने साथ जुड़ाते हैं बाबा। ये तो पतित पावन है। वो कहते हैं आत्मा, भक्ति में कहते हैं आत्मा बुदबुदा सागर से निकला है, सागर में लीन हो जाएंगे। तो आत्मा तो अजर अमर अविनाशी है, ये कैसे हो सकता है? तब तो आत्मा का मृत्यु हो जाएगा। ब्रह्म, ब्रह्म ज्ञानी सम, समझते हैं छोटी ज्योति बड़ी ज्योति में लीन हो जाएंगी, फिर नई उत्पत्ति होती है। तो बाबा समझाते ये सब भक्ति की भी ड्रामा में नोंद है, ये भक्ति का विस्तार है। तो कितना मोह कितना बात करते आए हैं। तो मैं भी ड्रामा की नोंद अनुसार तुम बच्चों को आकर समझाता हूँ। चौरासी जन्म का जो चक्र लगाते हैं तो ये भी ड्रामा में नोंद है। जो कुछ होता है सब कुछ नोंद है। कोई गायन भी करते हैं, कोई विघ्न भी डालते हैं। बाबा कहते हैं देखो ऐसा तो होता ही रहता है, इससे तो स्वीकार करके हमें आगे जाना है। तुम बच्चों को शिव बाबा से वर्षा लेना, तो वो आती ही है सब आत्माओं को ले जाने के लिए। शरीर का नाम भी नहीं लेते, शरीर सहित थोड़ी ही किसको भगाने आया हूँ। बाबा कहते हैं आत्मा को ले जाऊंगा, आत्मा तो मेरे बच्चे हैं। मुझे तो कहती है हे लिबरेटर आओ, तुमको दुख से लिबरेट कर, तो हमको दुख से लिबरेट कर और जगह ले चलो जहाँ चैन की दुनिया है। तो, तो सबको शरीर यहाँ छुड़ाए आत्माओं को मैं ले जाऊंगा। तो कालों का काल हुआ ना, बाबा को महाकाल कहते हैं। मैं सबको इकट्ठा ले जाऊंगा। कितने वंडरफुल बातें बाबा समझाते हैं। कहा कोई बात समझ में नहीं आती तो बोलो यो बाबा, यो बात बाबा ने अर्जुन समझा ही नहीं है। तर्क नहीं करो, जब समझाएंगे तब आपको सुनाएंगे। यह नम्रता से बोलो, ऐसे अपने को छोड़ा देना चाहिए। बच्चे समझते हैं बाबा ज्ञान का सागर है, नई नई बात सुनाते रहेंगे। आज नहीं सुनाया तो कल सुना देंगे, तो कल सुन पाएंगे, हम सबको सुना देंगे। वर्ल्ड की हिस्ट्री जियोग्राफी सुनाने वाला रचयिता बाप है, जो आदि मध्य अंत का ज्ञान सुनाते हैं। तुम लाइट हाउस भी हो, तुम सुदर्शन चक्रधारी भी हो, परंतु माया तुम्हें भुला देती है। घुटका खाते हैं, कुछ ना कुछ तो लेस आ जाती है। माया तो पकड़ लेने से तो हमारा कुछ माइनस हो जाता है। कर्मों का हिसाब किताब है ना, जब तक कर्मातीत अवस्था नहीं बनी है तो कुछ ना कुछ होता ही रहता है। हिसाब किताब चुक तो हुआ और शरीर छोड़ देंगे, लड़ाई शुरू हो जाएंगे। बराबर बात बाबा समझाते हैं, तो ये बहुत धारणा का बात बाबा समझाते हैं। अच्छा, मीठे मीठे सिखिलदे बच्चों प्रति मात पिता बाप दादा का याद प्यार और गुड मॉर्निंग। रूहानी बाप की रूहानी बच्चों को नमस्ते। हम रूहानी बच्चों की रूहानी बाप दादा को भी याद प्यार गुड मॉर्निंग, नमस्ते नमस्ते नमस्ते। धारणा के लिए मुख्य सार नंबर वन, विकारों का दान देकर वापिस नहीं लेना है। मुख से शुभ बोलना है, बहुत मीठा बनना है, बाप के समान प्यार का सागर बनकर रहना है। नंबर दो, साइलेंस में रहो बिना कोई खर्चा, साइलेंस के साइलेंस में रहो बिना कोई खर्चा विश्व की बादशाही लेनी है। बाप की याद में रहो, थोड़ा बहुत खर्चा कर एक और जन्म की आमदनी करनी है। तो ये दो धारणा हमें बहुत बहुत आगे बढ़ाएंगे। वरदान है नॉलेज की लाइट द्वारा, नॉलेज एक लाइट है, नॉलेज की लाइट द्वारा पुरुषार्थ के मार्ग को सहज और स्पष्ट करने वाले फरिश्ता स्वरूप भव। कितना तो बाबा ने क्लीन और क्लियर वरदान हमें दिया है। इसका अर्थ बाबा समझाते हैं, फरिश्तापन की लाइट में तो लाइफ में लाइट और माइट दोनों ही स्पष्ट दिखाई देता है, लेकिन लाइट और माइट रूप बनने के लिए मनन करने और सहन करने की शक्ति चाहिए। मनसा के लिए मनन शक्ति और वाचा के लिए, वाचा के लिए कर्मना के लिए सहन शक्ति धारण करो। फिर जो भी शब्द बोलेंगे, कर्म करेंगे तो वो उसी प्रमाण होंगे। अगर ये दोनों शक्तियां हैं तो हर एक के लिए पुरुषार्थ का मार्ग सहज और स्पष्ट हो जाएगा। तो यही फरिश्ता जीवन है। स्लोगन, व्यर्थ बोलना अर्थात तो अनेकों को डिस्टर्ब करना। तो कोई डिस्टर्ब होना नहीं चाहता है, हम डिस्टर्ब करें तो हमें पाप लग जाएगा, तो इसलिए व्यर्थ बोलना बंद करो। यह था आज का स्लोगन है। आज का समान है, मैं फरिश्ता स्वरूप आत्मा हूँ। अच्छा, Om shanti.